नमबर 23 जिन सब्दों के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहते हैं भाई बता दो देखते हैं कितने लोगो ये पता है 23 का राइट एंसर क्वेश्चन क्या करें देखें जिन सब्दों के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहते हैं भाई बताओ 23 का पता है किसी को 23 का डी मांसी न पुछा गया था अगला देखे क्वेशन नमर चौबिस छावर्ण किसके योग से बना है चौबिस का उतर दो देखे किसको किन किन छात्रों को लगता है कि यह क्वेशन इंपोर्टन है जो सरकर आ रहे हैं आप प्रूफ कुछ देख सकते हैं यह प्रवेस परिच्छा और इससे इंपोर्टन क्या करा हूं भाई मुझे नहीं लगता कि कोई भी अपने चैनल पर इस तरीके से पढ़ा रहा होगा आपको टॉपिक वाई जो इंपोर्टन क 25 हैं हिंदी वर्ण माला में सवरों की कुल संख्या कितनी है 25 का राइट एंसर दो देखिए आपको लग रहा इजी क्वेस्टन है यह देखिए बीड में पूछा गया था इतना टफ नहीं पूछा जाने वाला हैं इंट्रेंस का एक्जाम है कोई आपको सरकारी नोकरी नही लोग D answer की हैं बिल्कुल सही है 13 बिल्कुल D right answer अगला देखिए question number 26 दोस्तों निम लिखित में स्वर नहीं है निम लिखित में कौन सा स्वर नहीं है बतादो इन चारों में से कौन सा स्वर नहीं हैं मता दो बाइज फटावर 26 कराई इंसर देखते हैं किसका गलत जाता है 26 तेट 20 का मैं एंसर देख रहा हूं सब्टका 26 के यहाँ पर अबुजी ने डी एंसर दिया नेयां साफित लोगिंध to पूजा, आस्टोस, अमन, जिया, सिवानी, गौरा, पलक, रिना, तीरत, राज, जितेंद्र, जिग्यासा, 27 का जितने लोगों ने एंसर किया है याँ पर भाई, डी बिल्कुर राइट एंसर है, घा, घा जो है आपका, ये टावर्ग का नहीं है, अगला देखें क्वेशन न वंजनों की संख्या है, 28 का उसतर दो, हिंदी वान माला में वंजनों की संख्या कितनी है, 28 का राइट अंसर। कि बहुत बढ़िया 28 के काफी लोग एंसर करना स्टार्ड कर दी है 28 का जिन लोगों ने एंसर किया यहाँ पर सी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा 33 अगला देखिए क्वेशन बचे हुए है एक भी क्वेशन मिस नहीं करना है सभी को क्वेशन नंबर 29 का जितने लोगों ने एंसर यहाँ पर किया है 29 का यह बिल्कुल सही उत्र है अगला देखिए क्वेशन नंबर 30 निमन लिखित में से कौन सा आयोग हुआ है बतादो 30 नंबर का राइट एं सारे टॉपिक के आयसे ही 200 क्वेशन कर वाँगा गारेंटी है मेरी अगर आपनी इस तरीके से पढ़े ली इसारे टॉपिक के 200 क्वेशन बाई 50 में 50 गारेंटी के साथ कह रहा हूं एक भी क्वेशन छोड़के नहीं आएंगे वहां पर और आखे कॉमेंट में कहेंगे थैं सबकर रिवाइस कीजिएगा क्वेशन नमबर तीस कर आइड एंसर आपका आप्सन नमबर यहां पर हो जाएगा विशर्ग ए बिल्कुल सही होतर है टेलीग्राम जोइन कर लो मैं कोशिज करूंगा इसका पीडिया फाइल भी टेलीग्राम पर संड कर दूंगा रिवीजन क माइड करो 설 को सब हिलोग जदा-जिदा लाइक एंड शिकर कर दो क्वेशन नमबर 301 का राइट एंसर जितने लोगों ने ऐनसर किया आपर 31 का सी बिल्कुल सही है बाई तालव बहुत बढ़ यहां सी जितने लोगों ने एंसर किया बिल्कुल सई उतर किया है अगला देख तो लाइब नहीं कंप्लीट हुआ है वाइस देख लो थोड़ा सा शेर कर दो हो सके अगर सर को लग राओ सर डिजर्ब करते हैं इतना तो प्लीज शेर कर दो वाट्सप पर 32 का राइट एंसर आपका option नमबर यहां पर हो जाएगा बी शा शा जो है शैयुक्त वेंजन नहीं है बिल्कुल बी बिल्कुल राइट एंसर अगले प्रसुन की तरफ बढ़ते हैं question नमबर 33 तालव वेंजन है भाई बद तालव वेंजन कौन सा है यहां पर बहुत बढ़िया 33 का एंसर आना start चुका है एंसर सलमा गरिमा चाया प्रतिभा सालू सब लोग एंसर करें 33 कराइट एंसर आपका option नमबर यह बिल्कुल सही उत्तर है भाई चा शा जा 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 तालव वेंजन बिल्कुल अगला देखे question नमबर 34 या रालावा किस वर्क के व साम लोंगा भाई है ना मेहनत करो भाई आप लोग रट रटो इसको याद करो सब लोग 34 कराइट एंसर सी एंसर आ रहा है साक्षी दिवेदी 33 ए सबका सी आ रहा है 34 का बहुत बढ़िया खुस्बू मुर्या डी कह रही है बहुत बढ़िया क्वेशन नंबर 34 का जितने लोगों ने एंसर यहाँ पर किया है 34 का सी बिलकुल सही उतर हो जाएगा अंतर समेंजल बहुत बढ़िया अगला देखे 35 नंबर अनुनासिक का संबंद होता है अनुनासिक का संबंद किस से होता है बही बता दो 35 का उत्तर जल्दी जल्दी करो 35 प्रतिभा ए अंबुज शालू रोली नितियस खुस्बू क्वेशन नंबर 35 का जितने लोगों ने एंसर किया है यहाँ पर सी बिलकुल सही उतर है नाक और मु दोनों से संबंद होता अनुनासिक का अगला देखें क्वेशन नंबर 36 है अनुनासिक वेंजन कौन से होते है बता दो जो प्रस्ट जिस एक्जाम में पूछे गए वो यहाँ पर नीचे लिखे रहते हैं सारे क्वेशन किसी ने किसी एक्जाम में पूछे गए करवा रहा हूं भाई इससे इंपॉर्टन भाई और कुछ नहीं हो सकता है क्वेशन नंबर 36 का उतर दो जल्दी से 36 का डी जितने लोग कर रहो भाई बिल्कुल राइट एंसर हो जाएगा यहाँ पर वर्ग के पंचमा अक्षर अनुनासिक मेंजन कौन से होते हैं हर वर्ग के पंचमा अक्षर ठीक है अगला देखिए क्वेशन नंबर 37 है हिंदी व बहुत बढ़िया 37 का जितने लोग का एंसर यहाँ पर कर रहे हैं दोस्तों सी बिल्कुल सही उतर हो जाएगा 11 है अगला देखिए क्वेशन नंबर 38 है कंठोस्ट कंठोस्ट ध्वनी का उधारन है कंठोस्ट ध्वनी का उधारन कौन सा है बतादू 38 का राइट एंसर सिवानी विवेग प्रतिभा अभिराम साक्षी आसतोस आरती रीना राजेंद्र निश्या पलक कुमारी रूपा सबी लोग जुड़े हैं सब लोग क्लास को शियर कर दो भाई और लाइक करो 200 लोग लाइव देख रहे हैं 127 लाइक है सिर्फ सब लोग लाइक कर दो 49 का राइट एंसर भासा निर्मान करने में इकाईयों का सही अनुकरम क्या है बता दो 49 का सही उत्तर 49 का जितने लोग आइंसर यहाँ पर कर रहे हैं D विलकुल राइट एंसर हो जाएगा ध्वनी सब्द पद और फिर बनता है वाक अगला देखिए क्वेश्चन नमबर 40 है निम लिकित में से उच्छारन स्थान के आधार पर कंठ से लेकर मुख विविर से में उच्छारित वन्यन धनियों का सही अनुकरम क्या है चालिस का एंसर दो आप लोग 40 नमबर का उत्तर दो जल्दी अल्दी प्रयत्न के आधार पर ला किस प्रकार की धोनी है प्रयत्न के आधार पर ला किस प्रकार की धोनी है क्वेशन नमबर 41 का एंसर देंगे सब लोग कि फट्टी वन का उत्तर बहुत बढ़िया 41 का जितने लोगों ने एंसर किया है पर ए पार्सविक बिल्कुल राइट एंसर भाई पार्सविक धोनी है आगे बढ़ते हैं question number one की तरफ दूसरा सेट है ये मौखिक भासा का मूल आधार है मौखिक भासा का लिखित का नहीं पुछा रहा है मौखिक भासा का मूल आधार क्या है question number one का एंसर दो question number one का एंसर दो very good question number one का जितने लोग एंसर कर रहे हैं आपर बी बिल्कुल right answer हो जाएगा भाई ध्वनी ध्वनी हो जाएगा भाई बहुत बढ़िया अगले प्रस्ण की तरफ बढ़ते है question number two की तरफ question number two आपके सामने है लिखित भासा की लगुत्ता मी काई है question number two का उत्तर दो लिखित भासा की लगुत्ता मी काई कौन सी है यानि सबसे छोटी काई कौन सी है प्रस्ण में चार विकल दिये गए हैं सही विकल पर चैन करकर बताएं कि वेंजन को स्वर्थ रहित दिखाने के लिए किस चिन्निका उप्योग किया जाता है यूपी पुलिस कॉंस्टेबल आया था तीन नमबर का उत्तर दो सब लोग क्लास को like and share कर दो प्लीज, जो लोग लेट आये हैं वो लोग प्लीज क्लास को like and share कर दें तीन नमबर का जितने लोग s answer करें हलंत लगाकर, c बिलकुल सही है, अगला देखे, question number 4 जब स्वर सहीत वेंजन से मिलता है तब क्या कहलाता है चार नमबर का उत्तर दोजल्दी से क्वेस्चन नमबर फोर का जितने ही स्टूडेंट हमारे अंसर कर रहे हैं यहाँ पर अगला देखें क्वेस्चन नमबर पांच जिन सोरों के उचारन में दो मात्रा कर समय लगता है या हर्स उसे दुगना समय लगता है उनको क्या कहते हैं वाई क्वेस्चन नमबर पांच का एंसर दो आप लो अभिराम, गउरा, बबली, प्रतिभा, सोना, कुमारी, रूपा, अनम, सुरिया, राकेश, अम्रित, पलक, सब लोग एंसर कर रहे हैं बहुत बढ़िया पांच का जितने कि दो सो चौदा लोग जुड़े हैं भाई सेर कर दो ढाई सो लाइब वचिंग आ जाएं क्वेश्चन नमबर छे का राइट एंसर छे का जितने स्टुडेंट हमारे सी एंसर कर रहे हैं सही है सघोस अगला देखिए क्वेश्चन नमबर साथ है निम्न मेंसे कौन सा सब्द स रैइनसर करेंगे सबी लोग अगला देखिए क्वेश्चन नमबर येंस सब्द कर दो आठ नमबर का जितने लोग ऐंसर कर रहे हैं हाँ पर C बिल्कुर सही उत्र है काकल काकल लोड कहते हैं भाई उनी को याद कर लो काकल लोड अगला देखिए क्वेस्चन नमबर 9 कौन से सब्द में राव एंजन नहीं है 9 नमबर का उतर दो कौन से सब्द में राव एंजन नहीं है बतादो 9 का राइट एंसर विशाल, पूनम, एंजल, पाल, निशायादो, बबली, रोली, आसतोज, गौरा, प्रतिभा, साक्षी, तीरत, राज, पलक, सिंग, मनीश क्वेशन नमबर 9 का जितने लोग एंसर करें D मात्र भूमी मात्र भूमी में राव एंजन नहीं है बाई अगला देखिए, क्वेशन नमबर 10 है निम्न में दन्त वर्ण कौनसा है 10 का उत्तर दो, निम्न में से दन्त वर्ण कौनसा है क्वेशन नमबर 10 का जितने लोग एंसर करें A, बिलकुल राइट एंसर है 7, शाज वर्ण है, ये दन्त वर्ण है अगला देखे question number 11 निम्न में अनुनासिक वर्ण कौनसा है 11 का उत्तर दो सब लोग अनुनासिक वर्ण कौनसा भाई question important लग रहे हूँ तो सब लोग class को like कर दो काफी लोगों ने अभी तक like नहीं किया है class को question number 11 का उत्तर दो 11 का जितने लोग answer कर रहे है c बिल्कुल right answer है मा भाई मा अनुनासिक वर्ण कौनसा है तो मा जो है अनुनासिक वर्ण है अगला देखे question number 12 निम्न लिखित भासा में मूल धोनियों के लिए जो चिन्द मान लिए गए हैं जिस रूप में लिखे जिस रूप में ये लिखे जाते हैं लिपी कहते हैं उसको लिपी कहते हैं बिल्कुल right answer अगला देखे 13 नमबर देखे कुछ वर्ण यहाँ पर दिये गया है आद का उच्चार्ण किस से होता है बताओ 13 का उत्तर इन वर्णों का उच्चार्ण किस से होता है question number 13 का जितने लोग answer कर रहे है सी तालब से बिल्कुल सही उत्तर है यह सारे तालब विवाण है अगला देखे question number 14 सभी महाप्राण वर्ण वाला वर्ण कौन सा है ऐसा कौन सा option है जिसमें सभी one महाप्राण वर्ण है question number 14 का answer दो and 200 live watching में अभी काफी कम हैं दोस्तों लोग मैं आप सभी से request करता हूँ सभी लोग class को एक बार WhatsApp पर अपने दोस्तों को share कर दो please share कर दो आप लोग question number 14 का राइड answer 14 नंबर का जितने लोग answer कर रहे है ए बिल्कुल सही है खा छा और ठा ये सभी तीनों महाप्राण वर्ण है अगला देखे question number 15 है सभी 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 वर्ण वाले कौन से वर्ण है ऐसा कौन सा option जिसमें सभी वर्ण सभी वर्ण सभी वर्ण है question number 15 का उत्तर मनीज, गौरा, कविता, प्रतिभा, सिया, गर्वाल, मोना, जिया, आस्तोस, कपिल question number 15 का जितने लोग C एंसर कर रहे है का, चा, पा, दा ये सभी आपके सभी वर्ण के वर्ण है अगला देखे question number 16 है कंट तालव कौन सा है 16 का एंसर दो कंट तालव कौन सा है याँपर 16 नामर का जितने लोग एंसर कर रहे है आपर 16 का C बिल्कुल सही है कंट तालव है A और A आगे देखे question number 17 है जब एक ही ध्वनी का दुईत्ट हो जाए तब वह क्या कहलाता है 17 का उत्तर दो आगे नहीं जा रहे हैं आप पीछे चल रही है कुछ लोग के जब net slow हो जाता है तो YouTube क्या करता है कि आपको वही से प्ले करता जहां से आपका net slow होता है तो आप प्लीज लाइब पर क्लिक करकर exact लाइब पर आजाए question आगे चल रहे हैं आप पीछे answer कर रहे है 7 number का right answer चितने लोग B answer कर रहे है युगमक धोनी बिल्कुल सही उत्तर भाई युगमक धोनी जब एक ही धोनी का दुईत हो जाए तब क्या कहलाता है युगमक धोनी कहलाता है अगला है 18 number इसपरस वेंजन कंट धोनी अगोस और महापरान धोनी है ये बहुत ही important माण है भाई ये एक ऐसा वन्ण है जो इसपरस वेंजन भी है कंट धोनी भी है अगोस है और महापरान भी है याद करिए 18 कराईर एंसर बता दो जल्दी से प्रियंका कुमारी कुमारी रूपा रिया मिश्रा अभिराम सिंग पंकज कोश्वाह विवेक भट गाउरा सिया आस्थोस देविका 18 का जितने लोग एंसर C कर रहे है खा खा एक ऐसा वन्ण है जो इसपरस वेंजन भी है कंट धोनी भी है अगोस वन्ण भी है महापरान वन्ण भी है अगला देखिए क्वेशन नमर 19 है जिनका उच्चारण उपर के दाक्तों पर जीव लगाने से होता है उसे क्या कहते है 19 का एंसर दो आप लोग 19 नमर का एंसर दो सब लोग शियर कर दो क्लास को और लाइक कर दो जितने लोग ने किया नहीं अभी तक लाइक प्लीज सब लोग क्लास को शियर कर दो धाई सो लाइव वचिंग कर दो बाई एक छोटा सा एम है आपके शरका आप सर के लिए इतना तो कर सकते हो बाई 19 का राइट एंसर 20 से हो जाएगा बाई दन तेवन बिल्कुल सही उतर है 20 का बी बिल्कुल सही उतर हो जाएगा जिनका उचानल बिना आउरोध अथवा विधन बाद उन्हें स्वर कहते हैं बिल्कुल सही है अगला देखे 21 हिंदी में मूलता वर्णों की संख्या कितनी है 21 कराई एंसर दो बाई टेली ग्राम जोईन कर लो पीडिया फाइल और एक्स्टा नोट्स वगरा चाहते हो तो टेली ग्राम ग्रूप का लिंक की नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है जो लोग नए आए हैं पहली बार क्लास में आज वो लोग चैनल को सब्सक्काइब करके बेल आइकन को अन कर लो इसके बास साम साथ बे जीके और राज साड़े नो बजे हिंदी का लाइब टेस्ट होगा क्वेशन नमबर 21 का राइट एंसर C से हो जाएगा बाई बावन अगला देखिए क्वेशन नमबर 22 है छाद होनी किसके अंतर का दाती है 22 का उतर दे दो आप लो 22 नमबर का राइट एंसर बता दो जल्दी से बहुत बढ़िया बाई कुछ लोगों की कमी है कुछ लोगों की कमी है 200 लाइब वोच्चिंग में सब लोग शियर कर दो एक बार 22 का राइट एंसर C से हो जाएगा संयुक वेंजन अगला है क्वेच्चन नमबर 23 निम्ड में से महा प्राण धोनी है निम्ड में से महा प्राण धोनी कौन सी है 23 का उतर दो खुस्बू जी डेली सुबा 11 वे एक लास चलती है यह वाली साम साथ बे जीके की होगी और रास आनलों लें हिंदी की होगी गरसन से उच्चारित वेंजन है इंपोर्टन क्वेचन है बताओ 24 का राइट एंसर घरसन से उच्चारित होने वाला वेंजन कौन सा है भाई 24 नमबर का राइट एंसर दे दो जल्दी से राकेश, पूनम, बबली, साक्षी, आस्तोस, रीना, विशाल, गौरा, तीरात राज, शिया, अगरवाल, जेबा क्वेचन नमबर 24 बहुत बढ़ी है भाई, 227 लोग हो चुके, 20-22 लोग की कमी है सब लोग लाइक एंड शियर कर दो 24 नमबर का जितनी लोग B एंसर कर रहे है उसमे वेंजन जो है, ये घरसन से उच्चारित होने वाले वेंजन होते है जिनको हम उसमे वेंजन कहते है अगला देखे, क्वेचन नमबर 25 है निम्न लिखित में से कौन सा वर्ण घोस है 25 का उतर दो, घोस कोन सा वर्ण है 25 नमबर का राइट एंसर खुस्बू यादव, सोना, स्रिया, संध्या, सैंडी, सरिता क्वेचन नमबर 25 का राइट एंसर, C बिल्कुल राइट एंसर है भाई दा, दा जो है ये घोस वर्ण है अगला है क्वेचन नमबर 26, इस्थान के आधार पर बताईए कि मूर्धन वेंजन कौन सा है क्वेचन नमबर 26 का उतर दो 26 का राइट एंसर, जितने लोग एंसर यहाँ पर कर रहे है C बिल्कुल सही उतर हो जाएगा, डा और ढ़ा अगला देखिए क्वेचन नमबर 27, निम लिखिद में से कौन सा स्वर संवरित है 27 का एंसर, 27 का सभी लोग करेंगे निशा, पूजा, राकेश, पलक, गौरा, सिवानी, रूमी, विशाल, प्रीती, अभिसेक, विनोध, रागनी, एंजल, पार लोग एंसर कर रहे है, C, छोटी E, स्वर संवरित है, अगला है, क्वेचन नमबर 28, छा, ध्वनी का उचान स्थान है, 28 का एंसर देंगे सब लोग सबी लोग लाइक कर दो, 200 लाइक तो कंपलीट कर दो, प्लीज, सब लोग लाइक कर दो, जिन्होंने नहीं किया, और शियर करो वाटसप पर, 28 का जितने लोग एंसर कर रहे है, C, तालब वे बिलकुल सही है, भाई, 6 जो है, तालब वे धोनी है, अगला है, क्वेचन नमब शिया, पलक, जोती, सबना, क्वेचन नमबर 29 का काफी लोग एंसर कर रहे है, विशर, बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा, अगला देखते हैं, 30, निम लिकिस सब्दों में से किस सब्द की, के दुईत्त वेंजन है, 30 का राइट एंसर दो, बताओ कौन से सब्द दुईत्त का है, 30 का राइट एंसर, छाया, मौर्या, सीवं, विनोध, रागनी, समरिता, गौरा, क्वेचन नमबर 30 का उत्तर, जितने लोग सी एंसर करने हैं, लज्जा, लज्जा जो है, यह आपका दुईत्त वेंजन है, अगला देखें, क्वेचन नमबर 31 हैं, आधूनिक व्याकर है, 31 का एंसर दूँ, 31 का जितने लोग एंसर कर रहे हैं, आपर ए बिल्कुल सही है, ओस्ट है, इसपर्स, अलब प्राण, घोस और निर नासिका, नाशिक, अगला है, क्वेचन नमबर 32, आयोगवा कहा जाता है, किसको कहा जाता है, बताओ 32 का राइट एंसर, क्येवल 30 लो भाई, वोचिंग में सब लोग शियर कर दें, लाइक, क्वेचन नमबर 32 का राइट एंसर, चली आइंसर करो भाई, 32 का उत्तर, 32 का जितने लोग एंसर कर रहे हैं, यहाँ पर भी बिल्कुल सही है, अनुश्वार एं विशर्ग को अयोगवा कहा जाता है, अगला है 33 नमब 33 का उत्तर दो आप लोग, very good, 33 का जितने लोग एंसर यहाँ पर कर रहे है, 33 का, सी विल्कुल सही है, तालू, तालू विल्कुल राइट एंसर, अगला देखे, क्वेचन नमबर 34 है, डा का उच्छान स्थान होता है, 34 का उत्तर दो आप लोग, 34 का एंसर करेंगे सब लोग अंबुज, प्रतिभा, मोनिका, आस्तोस, राकेश, पलक, सैंडी, निले, सब लोग एंसर कर रहे है, 34 का राइट एंसर जितने लोग एंसर कर रहे है, नासिक के बिल्कुल सही है, अगला देखे, क्वेचन नमबर 35 है, हर्षवर का उधारन है, कौन से वन हर्षवर है, बता 25 का राइट एंसर इसमें से, 35 का उत्तर, 35 का जो राइट एंसर हो जाएगा, जितने लोग एंसर कर रहे हैं, आपर ए, बिल्कुल सही है भाई, ये सारे आपके हर्षवर के उधारन है, अगला है, क्वेचन नमबर 36, भासा की द्रिश्टी से बढ़ा उ, किस प्रकार का स्व रहे हैं, बताओ भाई, 36 का राइट एंसर, 36 का जितने लोग एंसर यहाँ पर कर रहे हैं, बी बिल्कुल सही है, पच सम्वरित, अगला देखे, क्वेचन नमबर 37 है, निमलिकित में कौन सा वेंजन स्पर्स संघर्सी है, 37 का राइट एंसर दो, कौन सा वेंजन स्पर्स संघर्सी, 37 का एंसर करेंगे सब लोग, जो भी छात्र नया है, पहली बार हमारी क्लास में आया है, वो लोग चैनल को सब्सक्राइब और कर बेल आइकन को जुरूर ओन करने, डेली लाइफ टेस्ट के लिए, क्वेचन नमबर 37 का ए से हो जाएगा जा, जा जो है आपका इस 38 बताओ, 38 का जितने लोग एंसर कर रहे है, ए पार्षविक बिल्कुल राइट एंसर है, ए बिल्कुल सही उत्तर है याँपर, अगला देखी, क्वेचन नमबर 39 है, अगो सुबंड कौन सा है, 39 का उत्तर दो, सबी लोग जुड़े हैं, सबी लोग क्लास को लाइक कर दो भाई, 19 लोग की कमी है मात्र, सरका भी बात मानलो, सब लोग शियर कर दो, प्लीस वाटसपर और लाइक कर दो, 39 का जितने लोग D एंसर कर रहे हैं, शाह, यह आपका अगोस उवाण है, अगला है क्वेचन नमबर 40, इन में से कौन सा युग्म अगोस दोनी है, बदा दो भाई, 40 का उत्तर जल्दी से, बहुत बढ़िया, 40 का जितने स्टुडेंट हमारे एंसर कर रहे हैं, सी बिल्कुल सह, यह पा और का, यह अगोस दोनिया है, अगला है क्वेचन नमबर 41, देखे, कंठोस्ट धोनी का उधारन है, क्वेचन नमबर 41 का एंसर देंगे, कंठोस्ट धोनी का उधारन कौन सा है, 41 का राइट एंसर सब लोग करो, देखे, 41 का दोस्तो जो राइट एंसर हो जाएगा, आपका आप्शन नमबर A से हो जाएगा, और, और हो जाएगा, A बिल्कुल राइट एंसर, अगला देखे, 42, भासा निर्मान की इकाईयों का सही अनकरम है, 42 का उतर दो, भासा निर्मा हो जाएगा, सताबदी बन जाएं, सुग्रिव यादो, सताबदी बनके चलें, हद करते हो भाई, 42 का राइट एंसर, 42 का डी से हो जाएगा, ध्वनी सब्द पद वाक, ये सही है, अगला है, देखे, क्वेशन नमबर 43 है, निम्नांकित में से उच्चार्म स्थान के आधार पर कंट से लेकर मुख विविर से उच्चारित वेंजन धोनियों का सही अनकुरम बताईए, ये भी बीएड में पूछा गया था, 2018 में, बताओ सबसे मोस्ट इंपॉर्टन क्वेशन है, ये यूपी बीएड 2018 रिसंट एक्जाम में पूछा गया था, 43 का एंसर दो आप लो सबसे इंपॉर्टन क्वेशन करवा रहा हूँ भाई, सारे क्वेशन रट लेना, एक बार दुबारा जरूर देख लेना इस क्लास को जितनी भी टॉपिक वेज क्लास करवाँगा, क्वेशन नमबर 43 का राइड एंसर, आपका ओप्सन नमबर A से हो जाएगा, कंठ, तालव वात्सर, दंत और ओस्ट है, यह सही अनकरम है, अगला देखिए, क्वेशन नमबर 44 है, उचारन के आधार पर A है, उचारन के आधार पर बड़ा A क्या है बता दो भाई, क्वेशन नमबर 44 का राइड एंसर, हाँ बिल्कुल भाई, सताबदी एक्सप्रस मन जाए ना, हो जाएगा भाई, दी बिल्कुल राइट एंसर है, 44 का डी, अगला देखिए, क्वेशन नमबर 45 है, महा पराण धोनिया, वेंजन वर्ग से में किस से संबंदित है, 45 का एंसर दो सब लोग, सब लोग क्लास को लाइक एंड शियर कर दो, बहुत बहुत शुक्रिया, शीमा पांडे जी, जो लोग पसंद करते हैं, जिन लोग को अच्छा लगता है पढ़ना, और जिन लोग को लगता है कि सर, जो भी पढ़ा रहे हैं हमको, सर, हमारे लिए मेनत कर रहे हैं, हमारे लिए इंपोर्टन चीजे ही लेकर आ रहे हैं, वो लोग प्ली सपोर्ट भी किया क करें हमें आपसे सपोर्ट की जुरूत है बस आप लोग इतना करिए मैं हमेशा तत्पर रहूंगा आपको लोग तयारी कराने के लिए 45 नंबर का सीस हो जाएगा सब लोग लाइक एंड शियर कर दो जल्दी से दूसरा और चौथा बिल्कुर सही है महापरां दोनिया वेंजन 46 का राइड एंसर 46 का जितने लोग एंसर कर रहे हैं आपर ए या जो है बिल्कुल सही उतर है अर्दस्वर है अगला देखिए क्वेस्चन नमबर 47 या रा लावा वेंजनों को कहते हैं 47 का उतर दो देखते हैं कितने लोग को पता हिए पूनंबर जापती गौरो सिया अंसु जया कुमारी रूपा भविता रजनी रोली श्रिया कुमारी खुसबुर आसतोस निलेस सपना मन्नू काजोल एंजल हिमानसु 47 का जितने लोग एंसर कर रहे हैं आपर 47 का बी बिल्कुल सही है अंतस्थ वेंजन अगला देखिए क्व योग से बना है 48 का एंसर दो 48 का उत्तर बिल्कुल तेज बहादुर जी भेज दूगा लेकिन आप लोग सपोर्ट तो करो 200 वाचिंग टार्गेट कंप्लीट कर दो भाई 200 आ जाए बच्चे मैं इसका पीडिया फाइल दे दूगा बिल्कुल फ्री आपकास टेली ग्राम प और अहां की स्म manage के साथ साथ आता है उनना चाट कराइट अनसर्दी से साथ आता है अगला देखिए सब्नमार कि न Напर पाचास है निम्द में से महाप्राण-वर्ण हैं पाचास का उत्र देदो दिलनी बीयंड में आया था सए पचास का उत्तर दो निम्न में से महाप्राण वर्ण कौन सा है अब आप लोग जुड़ जाओ 200 लाइव वाचिंग कंप्लीट करने में क्लास के तुरंत बाद में टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा 200 प्लेस हो जाएंगे लाइव वाचिंग तो पीडिये फाइल डाउनलोड कर दीजिए का भाई रिवीजन करने के लिए पचास का राइट एंसर बता दो जल्दी से 50 का एज इतने लोग कर रहे हो भाई बिल्कुल सही है था आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नमबर 51 है निम लिकित में से दंतेवन है बता दो 51 का राइट एंसर दंतेवन कौन सा है 51 क 25 लोगों को कि मैं ले आओ भाई इतना लोग शियर करकर 51 का राइट एंसर वेरी गुड आस्तोष पंकज अभी सिखा अंजली अर्चना क्वेश्चन नमबर 51 का जितने लोग कर रहे हैं सी बिल्कुल राइट एंसर है ता ता बिल्कुल सही उत्तर है बाई अगला देखिए क्वेश्चन नमबर 52 घा का उचान स्थान कौन सा है इगनूबीयड में आया था बाई इगनूबीयड